Hello everyone, welcome back to our channel. आज मैं आपके लिए लाई हूँ ट्वेल्थ क्लास हिस्ट्री का लेसन नंबर सिक्स। फाइव लेसन मैं ऑलरेडी करवा चुकी हूँ, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा कि क्या क्या समानताएं और भिन्नताएं देखी गई हैं वे शारिया और वा शारिया जो सूफ़ी ट्रेडिशंस थे, इनके अंदर क्या क्या समानताएं और क्या क्या डिफरेंस को देखा गया है। अब शारिया क्या है? एक इस्लामिक लॉ है, इस्लामिक कानून होता है जो सही मायने में इस्लामिक देश होते हैं उनके अंदर इस लॉ को, कानून को जारी किया जाता है, अप्लाइड किया जाता है। ठीक है, अब इस जो कानून का जन्म कहाँ से हुआ, ये कहाँ से आया, तो माना जाता है कि ये जो मुस्लिम जो होते हैं उनकी जो धार्मिक बुक होती है कुरान, या इनकी जो लॉ की बुक होती है इस्लाम, और जो पुरोहित मोहम्मद थे उनकी जो शिक्षाएं होती हैं उनके ही अंदर से इसका जन्म हुआ है, इन कानून का, इस कानून का जन्म हुआ है। ठीक है, अब जो मध्यकाल में क्या था, जो इस्लामिक वर्ल्ड था उसने काफ़ी ज़्यादा सामाजिक और जो धार्मिक आंदोलन थे उनको देखा। ठीक है, और इन्हीं सामाजिक और धार्मिक आंदोलन को क्या कहा गया, सूफ़ी मूवमेंट्स। ठीक है, ये जो सूफ़ी मूवमेंट्स थे इन आंदोलनों का जो केंद्र बिंदु होता था वो पीपल होता था, ना कि भगवान। ठीक है, और ये लोग मानते थे अगर भगवान को प्राप्त करना है तो हमें इंसानों को सर्व करना चाहिए। ठीक है, लोगों की भलाई के लिए काम करना चाहिए, तो ऑटोमेटिकली ही भगवान अपने आप ही खुश हो जाते हैं। इंसान की सेवा को ही उन्होंने भगवान की सेवा माना है। ठीक है, अब जो सूफ़ी जो मूवमेंट था इसकी काफ़ी ज़्यादा ब्रांचेस भी थी। एक जो सूफ़ी ग्रुप था वो काफ़ी रेडिकल पाथ को चुनता था, वो हमेशा रहस्यवादी होते थे और वो जो मटेरियल वर्ल्ड होता था उसको छोड़ देते थे, मतलब ये संसार जो था भौतिक संसार इसको छोड़ देते थे और कैसी ज़िंदगी जीते थे, जैसे कि तपस्वी या जोगी लोग ज़िंदगी जीते हैं, समाज को बिल्कुल ही छोड़ देते थे और तपस्वियों तपस्वियों की तरह ज़िंदगी जीते थे। और ये जो शारिया लॉ होता था उसकी जो सुपरमेसी थी उसको रिजेक्ट करते थे, मतलब उसको नहीं मानते थे। ठीक है, दूसरे थे वाशारिया। ठीक है, जो वाशारियाज होते थे वो क्रिटिसाइज़ करते थे इस तरह की सख्त ज़िंदगी को, लेकिन वो शारिया लॉ को रिजेक्ट नहीं करते थे, उसके उसको मानते थे। ठीक है, तो इन जो सूफ़ी संत होते थे, इस संप्रदाय के जो सूफ़ी संत होते थे उसको हम बोलते थे वाशारियाज। ठीक है, तो यही दोनों डिफरेंस देखे गए हैं। एक डिफरेंस क्या था, एक जो थे वो टोटली ही ज़िंदगी संसार से अलग हो जाते थे और तपस्या तपस्वियों जैसी ज़िंदगी जीते थे, और दूसरे जो थे वो ऐसी ज़िंदगी नहीं जीते थे, लेकिन ये शारिया लॉ को मानते थे। लेकिन जो फर्स्ट वाले होते थे वो शारिया लॉ की जो सुपरमेसी थी उसको नहीं मानते थे। ठीक है, तो ये डिफरेंस देखा गया है। Thank you.